और स्पीच कर रहे हैं बड़ी खबर का मद्धे प्रदेश में अब स्कूल अनलॉक होने जा रहे हैं और ये स्पीच जानकारी मद्धे प्रदेश में स्कूल अनलॉक एक से बार्वी तक के स्कूल खोलने के आदेश दिये गए हैं वही 100% दी शम्ता के साथ स्कूलों को खुला जाएगा और अभी तक बहुत हथ तक बच्चों के पढ़ाई रभावित नजर आई थी बादित हो रही थी लेकिन अब मद्रदेश में स्कूलों को भी अनलॉक कियाने की तैयारी की जा रही है पहली से लेकर के बारवी तक के स्कूलों को खुलने के आदेश दिये करे हैं और 100% दी शम्ता के साथ स्कूलों को खुला जाएगा इसके लिए बकायदा स्कूल शिक्षा विभाग्ट ने आदेश जारी कर दिये हैं तो सौ फीस्ती शम्ता के साथ स्कूलों को खोलने के तयारी भी है और इस पर लगातार इससे पहले भी प्रशासनिक स्तर पर एक रिपोर्ट तयार करके सरकार तक पहुँचाई गई थी जिसमें स्कूलों को खोलने का एक पस्ताव भी था और ऐसे में अब आगे इस पर कदम उठाते हुए सरकार ने इस पर फैसला लिया है और स्कूलों को अनलॉक करने का जो काम है वो अब जल्द ही किये जाएगा तो स्कूल चिक्षा विभाग ने इसको लेकर आदेश जारे किया है पहली से लेकर के बारवी तक के स्कूल खोलने के आदेश दिये गए हैं और कुरो और फिर से स्कूलों को अनलॉक किया जा रहा है कुल भूशन सकसेना मारे समाताता जुट चुके हैं जादा जानकारी के साथ कुल भूशन क्या भी तक जानकारी है स्कूलों को अनलॉक करने की दिशा में एक कदम आगे बढ़ाया जा रहा है बिल्कुल शुबेंद्र अगर बात की जाए तो अब हम ये कह सकते हैं कि लगबग जो तीसरी लहर है वो समाप्त हो चुकी है और अब जिस परकार से मार्केटों में एक बार फिर से हलचल देखी जा रही है जो प्रतिबंद लगाए गये थे हाला कि नाइट कर्पी भी मदबदेश में जारी रहेगा लेकिन जो तमाम प्रतिबंद है वो हटा दिये गा है मुख्यमंतिरी ने इसकी कोशना की है और अब स्कूल भी जो है पून शम्ता सौब प्रतिशाथ शम्ता के साथ जो है इसकूल लगेंगे इसके साथ ही वैक्सिनेशन पर सबसे अधिक जो है मुख्यमंद्री देते हुए नजर आ रहा है बच्चों के वैक्सिनेशन में भी मदभदेश ने उकलब्दी हासिल की है तो हम कह सकते हैं कि अब एक बार पिर से इस्कूलों में हल चल देखने को मिलेगे और 100% के साथ अब इसकूल लग सकेंगे अभी तक जो नियम थे वो 50% के साथ थे लेकिन अब मदभदेश में एक बार पिर से 100% चम्ता के साथ इसकूल स्वामबार से लगना शुरू होगे चले बहुत शुक्या इस परजानकारी के लिए